देश की तीसरी सबसे बड़ी private telecom company Vodafone Idea 18,000 crore रुपए जुटाने के बाद अब अपनी पूरी रणनीति बदल चुकी है। Vodafone Idea अब ऐसे प्लान बना रही है जिनसे उसका कारोबार पटरी पर लौटने की तगड़ी उम्मीदें पैदा हो रही है। हालांकि Vodafone Idea की एक स्ट्रैटेजी भी है जो इसके कस्टमर्स पर भारी पड़ सकती है। Vodafone Idea का क्या है ये बड़ा प्लान, आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे। और अगर आप वोडाफोन के कस्टमर हैं तो कैसे आपकी जेब पर कंपनी बोझ बढ़ाने वाले हैं, सब कुछ बताएंगे इस रिपोर्ट में। नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak और मैं हूं श्रेया ठाकुर। असल में Vodafone Idea के मैनेजमेंट ने हाल ही में एनालिस्ट्स के सामने अपनी रणनीति का खुलासा किया है। कंपनी ने उम्मीद जताई है कि वो अगले फिस्कल ईयर यानी 2025-26 में अपने वेंडर्स के सभी बकाया चुका देगी। दूसरी तरफ कंपनी का इरादा अपनी कमाई बढ़ाने का भी है। कंपनी अपने रेवेन्यू में इजाफे का बोझ ग्राहकों पर डालना चाहती है। कंपनी ने एनालिस्ट्स को बताया कि वो चुनावों के बाद कई बार टैरिफ हाइक करना चाहती है। टैरिफ हाइक यानी मोबाइल के किरायों में इजाफा करना। इसका सीधा मतलब है कि 4 जून के बाद वोडाफोन मोबाइल चलाने का खर्च कई चरणों में बढ़ाने वाली है। हालांकि ये साफ नहीं है कि Vodafone Idea कितनी दफा मोबाइल किराए बढ़ाने वाली है। टैरिफ हाइक में प्रीपेड मोबाइल प्लान्स और पोस्टपेड प्लान्स दोनों को महंगा किया जाएगा। यानी लोकसभा चुनावों के 4 जून के नतीजे आने के बाद Vodafone Idea के कस्टमर्स की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। Vodafone Idea के फैसले का सीधा असर आम लोगों की जेब पर पड़ने वाला है और उन्हें हर महीने वोडाफोन की सिम चलाने के लिए ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। इससे पहले Vodafone Idea ने 2021 के आखिर में मोबाइल टैरिफ बढ़ाए थे, तब कंपनी ने अपने प्लान्स 20% महंगे कर दिए थे। माना यह जा रहा है कि इस बार भी कंपनी किरायों में 20 से 25% की बढ़ोतरी कर सकती है। एक उदाहरण के तौर पर समझें तो इसका मतलब यह है कि जो प्लान आज आप 200 रुपए में ले रहे हैं वो 50 रुपए बढ़ जाएगा, यानी आपको 200 रुपए वाला प्लान अब 250 रुपए में मिलेगा। किरायों में बढ़ोतरी के जरिए कंपनी अपने average revenue per user यानी ARPU को बढ़ाने चाहती है। 18,000 करोड़ रुपए की पूंजी के बूते कंपनी अपने 4G network को भी अपग्रेड करने में जुटी है। इसका बड़ा फायदा कंपनी को होगा। अभी वोडाफोन की बड़ी तादाद में ग्राहक 2G पर मौजूद हैं। कंपनी इन्हें 4G पर शिफ्ट करना चाहती है। इसका फायदा कंपनी को ज्यादा ARPU के तौर पर मिलेगा। यानी कमाई के मैदान में अब वोडाफोन अपने कॉम्पिटिटर्स यानी रिलायंस जियो और भारती एयरटेल दोनों को कड़ी टक्कर देने वाली है।
ARPU data की यहाँ बात कर लेते हैं। एक एनालिस्ट रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में एयरटेल का ARPU 11% सालाना की रफ्तार से बढ़कर 226 रुपए पर पहुंचने की उम्मीद है। दूसरी ओर रिलायंस जियो का ARPU 7% बढ़कर 191 रुपए पर और वोडाफोन का ARPU 2024 में 11% बढ़कर 160 रुपए पर पहुंचने की उम्मीद जताई गई है। हालांकि 18,000 करोड़ रुपए FPO से जुटाने के बाद भी एनालिस्ट्स कह रहे हैं कि अभी भी कंपनी को खुद को कारोबार में टिकाए रखने के लिए तीन काम करने होंगे। वो तीन कौन से काम हैं? तो इनमें पहला ये है कैपिटल इन्फ्यूजन, यानी कंपनी में और पूंजी डालना। दूसरा है कंपनी पर मौजूदा कर्जों का माफ होना और तीसरा है टैरिफ हाइक, यानी किराए बढ़ाना। कैपिटल इन्फ्यूजन की बात करें तो 18,000 के FPO के ठीक पहले वोडाफोन की प्रमोटर इकाई प्रेफरेंशियल शेयर इशू के जरिए कंपनी में 2075 करोड़ रुपए लगा चुकी है। इसके अलावा कंपनी 25,000 करोड़ रुपए का नया कर्ज लेने की कोशिश कर रही है। इस तरह से डेट और इक्विटी से कंपनी कुल 43,000 करोड़ जुटाना चाहती है। कर्ज के आंकड़े अगर देखें तो वोडाफोन पर 2.1 लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। इसमें से अगर कुछ कर्ज माफ होता है तो कंपनी को बड़ी राहत मिल सकती है। कंपनी को मार्च 2026 में 29,000 करोड़ रुपए की लाइबिलिटी चुकानी है। साथ ही मार्च 2027 में इसे 43,000 करोड़ रुपए चुकाने हैं। वेंडर्स की बकाये की बात करें तो एक अनुमान के मुताबिक कंपनी को इंडस टावर्स को ही 10,000 करोड़ चुकाने थे। वोडाफोन ने इसमें से 360 करोड़ रुपए का भुगतान तो कर दिया है। दूसरी तरफ माना जाता है कि कंपनी को नोकिया को 3,000 करोड़ रुपए चुकाने हैं। यानी Vodafone Idea भले ही हाल के वक्त में अच्छी खासी पूंजी जुटा चुकी है और कारोबार को पटरी पर लौटाने की कोशिशों में जुटी हुई है, लेकिन उसके लिए इस मैदान में टिके रहने की जंग अभी लंबी चलने वाली है। ये बात कंपनी के मैनेजमेंट को अच्छी तरह से पता है और इसी वजह से उसने जो रणनीति बनाई है उसमें टैरिफ यानी किराए बढ़ाने का फैसला सबसे ऊपर है। देखना ये होगा कि कंपनी अपनी प्लानिंग्स में कितनी सफल हो पाती है। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए biztak. biztak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र 159 रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। biztak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।